नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी के इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। साथियों, Reet mains exam 2023 के लिए राजस्थान का भूगोल गोल्डन पेपर नंबर 17 आज आपके लिए लेकर आया हूं। देखिएगा, बहुत ही शानदार 25 वस्तुनिष्ठ प्रश्न इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे और बिल्कुल एकदम विशिष्ट और नए प्रश्न आप इस वीडियो में देख सकते हो साथियों। तो ये जो पेपर है Reet mains exam level 1 plus level 2 दोनों के लिए बेहद उपयोगी है। पूरा वीडियो देख करके जाइएगा और अपने आप का मूल्यांकन करिए और बाद में कमेंट करिएगा कि 25 में से कितने वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को आपने सही किया है। तो पहला प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न संख्या 1 में क्या है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। जो सुमेलित नहीं है उसका चयन आपको पहले प्रश्न में करना है। पहला विकल्प है अनुप्रस्थ बालू का स्तूप बाड़मेर व जोधपुर में। दूसरा है पैराबोलिक बालू का स्तूप जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर और बीकानेर में। तीसरा है सीप चूरू बीकानेर व जैसलमेर में। और चौथा है तारा बालू का स्तूप जोधपुर, बाड़मेर और बीकानेर में। तो इनमें से जो आपको सुमेलित नहीं लग रहा है उसका चयन प्रश्न संख्या 1 में करना है। पहले प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका आंसर रहेगा, देखिएगा। पहले प्रश्न का आंसर देखें कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो मित्रों पहले प्रश्न का आंसर रहेगा विकल्प नंबर 4, क्योंकि अनुप्रस्थ बालू का स्तूप कहाँ पाए जाते हैं, बाड़मेर और जोधपुर में। पैराबोलिक बालू का स्तूप कहाँ पाए जाते हैं, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर में। और सीप चूरू बीकानेर और जैसलमेर में। लेकिन साथियों ये जो चौथा विकल्प कह रहे हैं तारा बालू का स्तूप, तो ये जोधपुर, बाड़मेर, बीकानेर में नहीं, बल्कि ये मुख्य रूप से पाए जाते हैं जैसलमेर जिले में, सूरतगढ़, गंगानगर में और बीकानेर में। तो इस वजह से आपके पहले प्रश्न का कौन सा विकल्प सही रहेगा, विकल्प नंबर 4 सही रहेगा साथियों। प्रश्न संख्या 2 की ओर बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 2 में क्या है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। वापिस ऐसा ही क्वेश्चन है कि कौन सा आपको यहाँ पर सुमेलित नहीं लग रहा है। विकल्प है आपके सामने बाजरा अनुसंधान केंद्र बाड़मेर में, चावल व मक्का अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में, इसबगोल अनुसंधान केंद्र जालोर में और ज्वार अनुसंधान केंद्र वल्लभनगर उदयपुर में। तो जो यहाँ पर आपको सुमेलित नहीं लग रहा है उसका चयन प्रश्न नंबर 2 में करना है। सुमेलित नहीं है मतलब असत्य लगना चाहिए, ठीक है, असत्य होता है साथियों, सुमेलित नहीं है का मतलब। तो प्रश्न नंबर 2 का उत्तर बताइएगा। प्रश्न नंबर 2 में कौन सा विकल्प सही है। देखो दूसरे प्रश्न का आंसर सही रहेगा आपके विकल्प नंबर 3। इसबगोल का उत्पादन तो सर्वाधिक जालोर में होता है, लेकिन इसबगोल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है साथियों, जोधपुर में स्थित है, यह याद रखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। भाई हम क्या इसबगोल के हिसाब से इसको जालोर सही कर देते हैं, लेकिन अनुसंधान केंद्र की पूछ ले तो जोधपुर आपका सही आंसर होगा, ठीक है। इसी वजह से प्रश्न नंबर 2 में कौन सा विकल्प सही है, विकल्प नंबर 3। बाकी बाजरा अनुसंधान केंद्र बाड़मेर में है, चावल व मक्का अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा में है और ज्वार अनुसंधान केंद्र वल्लभनगर उदयपुर में है साथियों। तो थर्ड विकल्प दूसरे प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या 3 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर 3 में क्या पूछा जा रहा है। इस वीडियो को अपलोड करने से पहले ही मैंने ऐप जो है उस पर एक सौ उनचास वाला जो कोर्स चला रखा है साथियों, वहां पर शैक्षिक परिदृश्य का पेपर नंबर आठ अपलोड कर दिया है पच्चीस प्रश्नों का लेवल एक प्लस लेवल दो के लिए। और इसके बाद में आपके निन्यानवे वाली जो सीरीज है राजस्थान अध्ययन का जो अंतिम पाठ है कक्षा ग्यारहवीं की पुस्तक का पार्ट आठ जो अध्याय आठ है वो आने वाला है। और उसके बाद में लेवल वन जो एसएसटी है उनके तीसरा टेस्ट आएगा लेवल वन एसएसटी वालों के लिए। फिर लेवल टू जो साइंस वाले हैं साथियों उनके लिए यहाँ पर आपके पेपर नंबर ग्यारह आ जाएगा। दो दिन की छुट्टी रहेगी एसएसटी लेवल टू वालों की, ठीक है। एसएसटी लेवल टू वालों की दो दिन की छुट्टी रहेगी, दो दिन आपके कोई पेपर नहीं आएगा। एसएसटी लेवल टू की बात कर रहा हूँ क्योंकि एसएसटी लेवल टू के जो सर है वो अभी बाहर चले गए हैं, इस वजह से दो दिन का अवकाश रहेगा एसएसटी लेवल टू का, बाकी के तो रेगुलर चलते रहेंगे साथियों। प्रश्न तीन में क्या पूछा जा रहा है, बर, बरदर्रा राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? अजमेर में, बूंदी में, चित्तौड़गढ़ में और उदयपुर जिले में। तो इनमें से जिस जिले में बरदर्रा स्थित है उस जिले का आपको प्रश्न नंबर तीन में चयन करना है साथियों। तीसरे प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा बरदर्रे की बात करें तो यह राजस्थान के अजमेर जिले में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है बरदर्रा? अजमेर जिले में है साथियों। विकल्प एक तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ते हैं भाई। चौथा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चार है आपके, राज्य का सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, तालछापर अभ्यारण्य, राष्ट्रीय मरु उद्यान और सरिस्का है। तो इनमें से राज्य का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य जहां स्थित है या जो है वो आपको प्रश्न नंबर चार में बताना है। देखो राज्य का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य तो सरिस्का अलवर में स्थित है और राज्य का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य पूछ ले, बड़ा पूछ ले तो फिर आपका आंसर क्या रहेगा? राष्ट्रीय मरु उद्यान रहेगा साथियों। बड़ा पूछ ले तो राष्ट्रीय मरु उद्यान और सबसे छोटा पूछ ले तो सरिस्का है। बाकी ताल छापर किसके लिए प्रसिद्ध है? काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है साथियों। चूरू में स्थित है ताल छापर। और सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, और सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पर पड़ता है? उदयपुर में पड़ता है। तो विकल्प आपके जो चार है वो प्रश्न नंबर चार का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या पांच की ओर बढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर पांच क्या है? कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के आधार पर कौन सा सुमेलित नहीं है? ए डब्ल्यू डूंगरपुर में, B S H W Nagaur में, B W H W Jaipur में और सी डब्ल्यू जी टोंक में। तो इनमें से कोपेन का जो जलवायु वर्गीकरण है उसके आधार पर जो आपको सुमेलित नहीं लग रहा है उसका चयन प्रश्न नंबर पाँच में करना है। साथियों पांचवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिए कोपेन ने जो जलवायु का वर्गीकरण किया है उसके आधार पर ए डब्ल्यू जलवायु वर्ग कहाँ पाई जाती है? डूंगरपुर में। बी एस एच डब्ल्यू का विस्तार नागौर में है, सी डब्ल्यू जी का विस्तार टोंक में है, लेकिन बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू का विस्तार जयपुर में नहीं है, बल्कि बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू का विस्तार कहाँ पर है? बीकानेर में है। तो प्रश्न नंबर पाँच का कौन सा विकल्प सही रहेगा? तीसरा विकल्प जो है यह आपका उत्तर है साथियों। प्रश्न नंबर छह की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं आपके प्रश्न नंबर छह में क्या पूछ रहा है। प्रश्न संख्या छह क्या है?
गिद्धों के लिए प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया जोहड़ बीड़ में, खीचन में, बीछवाल में और नाहरगढ़ में। तो गिद्धों की बात की जा रही है साथियों, गिद्धों के लिए प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व जहां बनाया गया वो स्थान इनमें से कौन सा है? छठे प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। प्रश्न नंबर छह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? तो विकल्प नंबर जो एक है जोहड़ बीड़ वाला। जोहड़ बीड़ कहाँ पर पड़ता है आपके? बीकानेर में। कहाँ पड़ता है ये? बीकानेर में पड़ता है। तो इस वजह से आपके विकल्प नंबर कौन सा सही है? प्रथम विकल्प, क्योंकि यहीं पर गिद्धों के लिए प्रदेश का पहला कंजर्वेशन रिजर्व बनाया गया है साथियों। प्रथम विकल्प छठे प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न नंबर सात की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर सात को, आपके प्रश्न संख्या सात है, राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? माउंट आबू में, बोराट पठार में, फलोदी में और फतेहपुर में। तो अगर हम बात करें सर्वाधिक वर्षा की, स्थान की बात की जा रही है, ठीक है ना, स्थान की बात करें तो राजस्थान में सिरोही जिले में स्थित माउंट आबू है, बिल्कुल यहीं पर राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा होती है साथियों। और अगर हम बात करें जिलों की, तो कौन से जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? झालावाड़ जिले में। जिले की बात करें तो आपका आंसर क्या रहेगा? झालावाड़ रहेगा। और स्थान की बात करें तो आपका आंसर क्या रहेगा? माउंट आबू रहेगा। विकल्प एक आपके सातवें प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं, देख लेंगे प्रश्न नंबर आठ को। देखो प्रश्न नंबर आठ में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है आपको। एक तरफ आपके दे रखा है राष्ट्रीय मरु उद्यान, ताल छापर, फुलवारी की नाल और बंद बारेटा, ये अभ्यारण्यों के नाम दे रखे हैं, ठीक है। एक तरफ दे रखे हैं जिलों के नाम, उदयपुर, भरतपुर, जैसलमेर और चूरू। अब आपको ये बताना है कि कौन सा जो अभ्यारण्य है कौन से जिले में स्थित है। तो देखो राष्ट्रीय मरु उद्यान कहाँ पर स्थित है आपके? जैसलमेर जिले में स्थित है साथियों। ताल छापर कहाँ पर है? चूरू में स्थित है। फुलवारी की नाल कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में स्थित है। और बंद बारेटा कहाँ पर स्थित है? भरतपुर में स्थित है। तो ए में तो तीन, बी में चार, सी में एक। ए में तीन, बी में चार, सी में एक। कहाँ दे रखा है? ए में तीन दे रखा है, बी में चार दे रखा है, सी में एक दे रखा है और डी में दो। मतलब पहला ही विकल्प आपका सही है। डी में कौन सा रहेगा? दूसरा रहेगा। तो इस वजह से प्रश्न नंबर आठ में कौन सा विकल्प सही रहेगा साथियों? विकल्प नंबर जो एक है आपके आठवें प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न नंबर नौ की ओर बढ़ेंगे मित्रों, नौवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न संख्या नौ में क्या है? इनमें से ऊसर मर्दा किसे कहा जाता है? पर्वतीय प्रदेशों पर स्थित मर्दा को कहा जाता है, खारी व लवणीय मृदा को कहा जाता है, सागर के किनारे की मृदा को कहा जाता है और नदियों के किनारे पर स्थित मृदा को कहा जाता है। तो इनमें से ऊसर मृदा के नाम से हम जिसे जानते हैं उस ऑप्शन का आपको चयन करना है प्रश्न नंबर नौ में। कौन से विकल्प पे जाओगे साथियों प्रश्न नंबर नौ में? देखो कोई प्रश्न ऐसा भी मिलेगा आपको जो आपने पढ़ा ही नहीं है, और आप उस पर रिस्क नहीं उठा सकते हो, ठीक है। जो प्रश्न बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है आप उस पर रिस्क नहीं उठा सकते हो साथियों। तो अगर हम बात करें ऊसर मृदा की, ऊसर मृदा किसको कहा जाता है? जो खारी और लवणीय मृदा होती है। कौन सी? खारी और लवणीय मृदा होती है, इसी को ऊसर मृदा के नाम से जाना जाता है। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न 9 में सही है। प्रश्न संख्या 10 की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा 10वें प्रश्न में क्या है आपके, इनमें से असुमेलित कीजिए, ठीक है ना, असुमेलित का चयन कीजिए, ऐसा है प्रश्न। मरु विकास कार्यक्रम 1974, जलधारा योजना, सिंचाई हेतु कुएं खुदवाना, सहायता विभाग की स्थापना 1951 में और रोहिड़ा को राज्य पुष्प बनाया गया 1983 में। तो इनमें से जो आपको असुमेलित लग रहा है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर 10 में करना है। साथियों 10वें प्रश्न का आंसर देखें, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न 10 में सही रहेगा? तो भाई जो विकल्प नंबर 1 है मरु विकास कार्यक्रम, यह आपके क्या है, असुमेलित है, क्योंकि मरु विकास कार्यक्रम 1974 में नहीं चलाया गया था, बल्कि मरु विकास कार्यक्रम चलाया गया था 1977 में। कब चलाया गया था? 1977 में चलाया गया था। विकल्प 1 आपके प्रश्न 10 का सही उत्तर है। बाकी रोहिड़ा राज्य पुष्प कब बना? 1983 में। सहायता विभाग की स्थापना कब हुई? 1951 में। और जो जलधारा योजना है ये सिंचाई हेतु कुएं खुदवाना, ये बिल्कुल सही है साथियों। तो दूसरा तीसरा चौथा तो सुमेलित है, असुमेलित कौन सा हुआ? ओनली विकल्प नंबर 1। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 11 की ओर। 11वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 11 क्या है? कथन कह रहा है कि उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान में बालू रेत के टीले पाए जाते हैं। फिर कारण बता रखा है, तेज हवाओं के कारण रेत के टीले अपना स्थान परिवर्तित करते हैं। ये कथन और कारण आप पढ़ सकते हो। अब प्रश्न ये पूछ रहे हैं आपसे कि क-, पहला विकल्प कथन सही है लेकिन कारण गलत है, दूसरा कह रहा है कथन गलत है लेकिन कारण सही है, तीसरा कह रहा है कथन भी गलत है और कारण भी गलत है, और चौथा कह रहा है कथन सही है और कारण भी सही है। तो प्रश्न संख्या 11 में पढ़ लीजिए साथियों प्रश्न को अच्छे से, और फिर इसका जो सही उत्तर है उसका आपको 11वें प्रश्न में चयन करना है। कौन सा विकल्प आपको यहाँ पर लग रहा है कि भाई यार इस प्रश्न का को ये विकल्प सही है? आंसर देख लेते हैं 11वें प्रश्न का आंसर क्या रहेगा साथियों आपके विकल्प नंबर जो 4 है यही आपके प्रश्न नंबर 11 का सही उत्तर होगा, क्योंकि यह कह रहा है कि कथन सही है। कथन क्या कह रहा है कि उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान में बालू रेत के टीले पाए जाते हैं, बिल्कुल पाए जाते हैं। और कारण क्या कह रहा है कि तेज हवाओं के कारण रेत के टीले अपना स्थान परिवर्तित करते रहते हैं, भ्रमणशील होते हैं ना साथियों ये। तो ये दोनों ही चीजें सही है, कथन भी सही है और कारण भी सही है। विकल्प नंबर 4 आपके प्रश्न 11 का सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर 12 की ओर बढ़ेंगे, देखते हैं प्रश्न नंबर 12 को।
बारहवां प्रश्न है, राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? क्रिकेट है, कबड्डी है, हॉकी है और बास्केटबॉल है। राजस्थान की बात की जा रही है, राजस्थान का राज्य खेल आपको प्रश्न संख्या बारह में बताना है। साथियों बारहवें प्रश्न का आंसर देखें तो कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न नंबर बारह में? विकल्प नंबर चार जो है यह आपका बिल्कुल सही उत्तर है। राजस्थान का राज्य खेल क्या है? बास्केटबॉल है। राजस्थान का राज्य वृक्ष क्या है? खेजड़ी है। मतलब राजस्थान के जितने भी प्रतीक चिन्ह है ना, आपको सारे ही याद होना चाहिए। प्रतीक चिन्ह में से एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना हर एग्जाम में रहती है साथियों। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर बारह का सही आंसर रहेगा। प्रश्न नंबर तेरह की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह को। इनमें से त्रिवेणी संगम स्थल दे रखे हैं एक तरफ तो, और एक तरफ नदियां दे रखी है। अब आपको जो सुमेलित नहीं है उसका चयन करना है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है। अब देखो यहाँ पहला विकल्प है बेणेश्वर डूंगरपुर में सोम, माही और जाखम नदियों का त्रिवेणी संगम होता है। दूसरा है मेनाल भीलवाड़ा में बनास, बेड़च और मेनाल का त्रिवेणी संगम होता है। तीसरा है रामेश्वर सवाई माधोपुर में बनास, चंबल और सीप का त्रिवेणी संगम होता है। और चौथा है राजमहल टोंक में चंबल, डाई और खारी नदी का त्रिवेणी संगम होता है। तो जो आपको इनमें से सुमेलित नहीं लग रहा है उसका चयन आपको प्रश्न नंबर तेरह में करना है साथियों। तेरहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न संख्या तेरह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। तो आपके जो विकल्प नंबर चार है राजमहल टोंक में, राजमहल टोंक में चंबल, डाई और खारी नदियों का संगम नहीं होता है, बल्कि राजमहल टोंक में होता है बनास, डाई व खारी नदियों का संगम। तो विकल्प चार जो है आपके प्रश्न नंबर तेरह का सही आंसर है, क्योंकि ये सुमेलित नहीं है। बेणेश्वर डूंगरपुर में कौन कौन सी नदियों का त्रिवेणी संगम होता है? सोमाही जाकम का। मेनाल भीलवाड़ा में कौन सी नदियों का त्रिवेणी संगम होता है? बनास, बेड़च और मेनाल का। और रामेश्वर सवाई माधोपुर में बनास, चंबल और सीप का त्रिवेणी संगम होता है साथियों। तो फोर्थ विकल्प ही सही रहेगा तेरहवें प्रश्न का। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ेंगे, देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर चौदह को। भरतपुर का भुसावर किस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है? कलाकंद के लिए, अचार मुरब्बे के लिए, आम के लिए और बेर के लिए। तो देखिए भरतपुर में एक स्थान है भुसावर, ये जिस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है उस उत्पाद का नाम प्रश्न नंबर चौदह में बताना है। आंसर देख लेते हैं चौदहवें प्रश्न का। साथियों कौन सा विकल्प सही रहेगा? भरतपुर का जो भुसावर है ये अचार मुरब्बे के लिए प्रसिद्ध है। भाई किसके लिए प्रसिद्ध है? अचार मुरब्बे के लिए। तो विकल्प नंबर जो दो है प्रश्न नंबर चौदह का सही उत्तर है साथियों। प्रश्न पंद्रह की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह को। आपके प्रश्न नंबर पंद्रह, राजस्थान की कौन सी झील में प्राप्त नील हरित शैवाल से एन टू युक्त खाद प्राप्त होती है?
पचपदरा झील से, सांबर झील से, सरदार समन से और मोती झील से। पंद्रहवें प्रश्न का उत्तर बताओ साथियों, कौन सा विकल्प सही लग रहा है प्रश्न संख्या पंद्रह में। अच्छा, मैंने ऐप का जो आज का शेड्यूल है वो बता दिया है कि चार टेस्ट आप आज जो है आपको प्राप्त होने वाले हैं साथियों। और ऐप को अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, डाउनलोड का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, प्ले स्टोर पर जाकर भी आप STUDY WITH PN LODHA लिखोगे तो ऐप आपके पास आपको मिल जाएगा। आठ हज़ार से अधिक लोगों ने ऐप को डाउनलोड करके रेगुलर अपनी तैयारी कर रहे हैं टेस्ट सीरीज के माध्यम से। और देखिएगा पिछले जितने एक सौ पचहत्तर के लगभग जो टेस्ट हो चुके हैं ऐप में, अगर आप ऐप को अब भी ज्वाइन करते हो वन फोर्टी नाइन वाला कोर्स, तो ये एक सौ पचहत्तर जो टेस्ट है ये आपको साथियों उपलब्ध हो जाएंगे वर्तमान में भी पिछले सभी टेस्ट। देखो प्रश्न नंबर पंद्रह का आंसर देखें तो राजस्थान की जिस झील में प्राप्त नीलहरी शैवाल से एन टू युक्त खाद प्राप्त होती है उस झील का नाम है मोती झील। कौन सी झील है ये? मोती झील। कहाँ पर पड़ती है मोती झील? आपके भरतपुर जिले में पड़ती है। ये कहाँ पर? भरतपुर जिले में। तो विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न नंबर पंद्रह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ेंगे साथियों, सोलहवां प्रश्न देखेंगे। राजस्थान में रेल वैगन का कारखाना कहाँ पर स्थित है? टोंक में, भरतपुर में, जयपुर में और डूंगरपुर में। तो रेल वैगन का कारखाना पूछा गया है राजस्थान में, कहाँ पर स्थित है राजस्थान में रेल वैगन का कारखाना? साथियों रेल वैगन का जो कारखाना है राजस्थान के भरतपुर जिले में ही ये भी स्थित है। कौन से जिले में? भरतपुर जिले में। सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर सोलह का सही आंसर होगा साथियों। प्रश्न नंबर सत्रह की ओर बढ़ेंगे। सत्रहवां प्रश्न है, निम्न को सुमेलित करो। एक तरफ है सागवान, महुआ, खेर और तेंदु। मतलब एक तरफ तो आपके वृक्षों के नाम दे रखे हैं, दूसरी तरफ है उदयपुर चित्तौड़, प्रतापगढ़ चित्तौड़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। मतलब इनमें, इन जिलों में सर्वाधिक होता है। आपको मिलान करना है और मिलान करके यहाँ पर आपको सही आंसर का चयन करना है साथियों। तो देखो सत्रहवें प्रश्न में मिलान करते हैं भाई कि भाई प्रश्न संख्या सत्रह में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। देखिए सागवान की बात करें तो सागवान सर्वाधिक कहाँ पर पाया जाता है? बांसवाड़ा जिले में पाया जाता है। मतलब ए में क्या आएगा साथियों? तीन आएगा। महुआ की बात करें तो महुआ, महुआ का जो वृक्ष है ये सर्वाधिक डूंगरपुर जिले में पाया जाता है। जो खेर है, खेर जो है साथियों इससे उदयपुर और चित्तौड़गढ़ जिला संबंधित है। और तेंदु जो है ये प्रतापगढ़ और चित्तौड़गढ़ जिले में सर्वाधिक पाए जाते हैं। मतलब ए में तो तीन रहेगा, बी में आपके चार रहेगा, सी में आपके एक रहेगा और डी में आपके दो रहेगा। तो यहाँ पर ए में तीन कहाँ पर दे रखा है? ए में तीन आपके पहले और दूसरे विकल्प में दे रखा है, तो इसको तो हटा दो। अब बी में कौन सा है साथियों? बी में आपके चार है। बी में चार कौन से में दे रखा है? डूंगरपुर में दे रखा है, तो इसमें भी दोनों में दे रखा है। फिर सी में एक कहाँ दे रखा है? सी में एक, तो सी में एक प्रथम विकल्प में दे रखा है। मतलब पहला ही विकल्प जो है आपके प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर है। प्रश्न संख्या अट्ठारह की ओर बढ़ेंगे साथियों। अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह में क्या पूछा जा रहा है, देखते हैं अठारहवें प्रश्न को।
राजस्थान में अभ्रक ईंट उद्योग केंद्रित है बांसवाड़ा में, भीलवाड़ा में, हनुमानगढ़ में और श्रीगंगानगर में। अभ्रक ईंट उद्योग केंद्रित इनमें से कौन सा जिला है साथियों? अठारहवें प्रश्न का देख लेते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह में कौन सा विकल्प सही रहेगा? तो राजस्थान में अभ्रक ईंट उद्योग केंद्रित कहाँ है? भीलवाड़ा जिले में है भाई। कौन सा जिले में है? भीलवाड़ा जिले में। विकल्प नंबर जो दो है आपके प्रश्न संख्या अट्ठारह का सही आंसर होगा साथियों। उन्नीसवां प्रश्न देख लेते हैं। आपके प्रश्न नंबर उन्नीस में क्या है? आदिवासियों में हरे सोने के नाम से प्रसिद्ध है सालर, धोकड़ा, महुआ और बांस। तो आदिवासियों का हरा सोना इनमें से किसको कहा जाता है साथियों? देखो आदिवासियों का हरा सोना तो कहा जाता है बांस को, और आदिवासियों का कल्पवृक्ष कहा जाता है महुआ को। दोनों आपको याद होना चाहिए आदिवासियों से संबंधित ये चीजें साथियों। बांस को ही आदिवासियों का हरा सोना कहा जाता है। फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर 19 का सही आंसर है। देखिए बांस के बारे में एक और फैक्ट आपको पता होना चाहिए कि बांस जो है ये विश्व की सबसे लंबी घास भी है। ये विश्व की सबसे लंबी घास भी कौन सी है साथियों? बांस ही है। तो फोर्थ विकल्प जो है 19वें प्रश्न का सही आंसर होगा आपके। प्रश्न नंबर 20 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 20वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 20 में क्या है आपके? किस पंचवर्षीय योजना में राज्य में विद्युत विकास पर सर्वाधिक व्यय किया गया? ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में, बारहवीं पंचवर्षीय योजना में, दसवीं पंचवर्षीय योजना में और नौवीं पंचवर्षीय योजना में। अब आपको दिए गए विकल्पों के अनुसार ऑप्शन का चुनाव करना है। भाई मान लो कि भाई सर्वाधिक जिसमें व्यय किया गया, अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो दूसरी, और वो नहीं है तो फिर तीसरी, उस प्रकार आपको देखना पड़ेगा ये। तो प्रश्न नंबर 20 का सही उत्तर बताइएगा। प्रश्न नंबर 20 में कौन सा विकल्प आपको सही लग रहा है? साथियों मैंने पहले भी कहा था कि अगर कोई प्रश्न बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसको छोड़ सकते हो, ठीक है, स्किप कर सकते हो प्रश्न को। तो बीसवें प्रश्न का आंसर देखें कौन सा विकल्प सही रहेगा। विकल्प नंबर जो दो है आपके प्रश्न नंबर 20 का सही उत्तर है साथियों, क्योंकि जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना है इसमें सर्वाधिक विद्युत विकास पर व्यय किया गया, ठीक है। कितना, जितना जो टोटल योजना है उस योजना का छत्तीस पॉइंट बानवे परसेंट साथियों विद्युत विकास पर व्यय किया गया। कौन सी पंचवर्षीय योजना में? बारहवीं पंचवर्षीय योजना में। विकल्प नंबर आपके दो प्रश्न 20 का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 21 की ओर बढ़ेंगे साथियों। 21वां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 21 में क्या है? अबेड़ा जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? बीकानेर में, उदयपुर में, जयपुर में और कोटा में। तो अबेड़ा जैविक उद्यान इनमें से जिस जिले में स्थित है वो जिला आपको प्रश्न नंबर 21 में बताना है। देखो अबेड़ा जो जैविक उद्यान है यह राजस्थान के कोटा जिले में स्थित है। कौन से जिले में स्थित है? कोटा जिले में स्थित है। फोर्थ विकल्प आपके 21 का सही आंसर होगा साथियों।
22 की ओर बढ़ेंगे। 22 में क्या है आपके, निम्न को सुमेलित कीजिए। एक तरफ है रामगढ़ परियोजना, दूसरी तरफ है मथानिया, ती, तीसरा है गिरल और चौथा है सूरतगढ़। अगर हम इधर देखें तो इधर है लिग्नाइट गैसीकरण, गैस, सौर और तापीय। अब आपको ये देखना है कि ये जो योजना है ये किस पर आधारित है साथियों। इनको सुमेलित करके ये जो चार विकल्प आपके सामने दे रखे हैं इनका आपको चयन करना है कि भाई कौन सा विकल्प आपके प्रश्न संख्या जो 22 है इसका सही उत्तर है। तो 22वें प्रश्न का आंसर बताइएगा। प्रश्न नंबर 22 में कौन सा विकल्प सही लग रहा है आपको। देखो बाईसवें प्रश्न की बात करें तो बाईसवें प्रश्न में एक बार आप मिलान कर लो, उसके बाद आंसर का चयन करना। ये मिलान कर लो आप आसानी से, उसके बाद बाईसवें प्रश्न का आपको जो है आंसर देखना है साथियों। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर 22 में कौन सा विकल्प सही रहेगा। देखिए प्रश्न नंबर 22, तो देखो बाईसवें प्रश्न का आंसर देखें तो साथियों बाईसवें प्रश्न में जो आपके सही उत्तर रहेगा वो रहेगा आपके विकल्प नंबर दो। अगर हम बात करें रामगढ़ परियोजना की तो जो ए है साथियों, ए में दूसरा विकल्प सही रहेगा, रामगढ़ परियोजना जो है ये गैस पर आधारित है। मथानिया की बात करें तो मथानिया सौर ऊर्जा पर आधारित है। गिरल की बात करें तो गिरल लिग्नाइट गैसीकरण पर आधारित है और सूरतगढ़ जो है ये तापीय जो ऊर्जा है इस पर आधारित है। तो आपके विकल्प दो ही बाईसवें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। प्रश्न नंबर तेईस की ओर बढ़ते हैं, तेईसवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर तेईस में क्या है, शुष्क कृषि के अंतर्गत की जाने वाली प्रमुख फसलें हैं। ठीक है, विकल्प देखिएगा, गन्ना, मूंग व मोट, जीरा व ग्वार और मक्का व चावल। अब आपको इन उपयुक्त कूटों का आ, आपको चयन करना है। इस प्रश्न को तो आपने पढ़ लिया, अब आपको उपयुक्त कूट का चयन करना है। पहला विकल्प कह रहा है कि केवल दो, दूसरा विकल्प कह रहा है एक व तीन, तीसरा विकल्प कह रहा है दो व तीन और चौथा विकल्प कह रहा है एक दो तीन व चार। तो तेईसवें प्रश्न का आंसर बताइए। देखिए शुष्क कृषि के अंतर्गत अगर हम बात करें, शुष्क मतलब जहां पर पानी की कमी हो तो वहां पर आप गन्ने की पैदाइश तो नहीं कर सकते, तो गन्ना तो गलत हो जाएगा। ठीक है, गन्ना गलत हो गया मतलब दूसरा भी गलत क्योंकि इसमें एक दे रखा है, चौथा भी गलत क्योंकि इसमें भी एक दे रखा है। अब दूसरा विकल्प कह रहा है मूंग व मोट, बिल्कुल मूंग व मोट का उत्पादन जो है ये शुष्क कृषि के अंतर्गत होता है साथियों। तीसरा है जीरा व ग्वार और चौथा है मक्का व चावल, तो मक्का व चावल का भी नहीं होता है, चौथा विकल्प भी जो है गलत है। तो केवल दो ही नहीं बल्कि मूंग व मोट और जीरा व ग्वार दोनों का, इनका सभी का उत्पादन शुष्क कृषि के अंतर्गत होता है। तो कौन सा विकल्प सही हुआ आपके विकल्प नंबर जो तीन है ट्वेंटी थ्री का बिल्कुल सही उत्तर है मित्रों। ट्वेंटी फोर की तरफ बढ़ेंगे, चौबीसवें प्रश्न में क्या है आपके, राज्य में मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना का नाम बदलकर निम्न में से क्या कर दिया है? चिराली योजना, प्रिय योजना, इंदिरा प्रियदर्शिनी योजना और सौभाग्य लक्ष्मी योजना। तो इनमें से जो राजस्थान में शुभ लक्ष्मी योजना चल रही थी, इसका मुख्यमंत्री शुभ लक्ष्मी योजना चल रही थी, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है साथियों? इनका नाम बदलकर कर दिया गया है इंदिरा प्रियदर्शिनी योजना। क्या कर दिया इसका नाम? इंदिरा प्रियदर्शी प्रियदर्शिनी योजना कर दिया है। थर्ड विकल्प 24 का सही आंसर है। अब आज का अंतिम और 25वां प्रश्न देख लेते हैं। अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा साथियों। और ऐप को डाउनलोड नहीं कर रखा है तो डाउनलोड कीजिएगा और लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाना कितने प्रश्न 25 में से आपको सही लग रहे हैं। देखिएगा अंतिम और 25वां प्रश्न क्या पूछ रहा है, देख लेते हैं। इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो जो सुमेलित आपको नहीं लगता है 25वें प्रश्न में उसका चयन करना है। देखो पहला विकल्प है गेहूं, इसमें है सोनालिका, मैक्सिकन, कोहिनूर और लाल बहादुर। दूसरा विकल्प है चावल, माही सुगंधा, कावेरी, चंबल और परमल। तीसरा विकल्प है राई या सरसों, इसमें है ज्योति, राजकिरण, पूसा और कल्याणी। और चौथा विकल्प है मक्का, माही कंचन, माही धवन, मोती कंपोजिट। तो साथियों अब आपको जो सुमेलित नहीं लग रहा है उसका चयन 25वें प्रश्न में करना है। कौन सा विकल्प जो है आपको सुमेलित नहीं लग रहा है प्रश्न नंबर 25 में। आंसर देखें 25वें प्रश्न का, तो कौन सा विकल्प सही रहेगा आपका? देखो अगर हम गेहूं की बात करें तो सोनालिका, मैक्सिकन, कोहिनूर और लाल बहादुर, ये चारों ही किसकी किस्में हैं, किस फसल की किस्म किस्मों के नाम है? गेहूं के नाम है भाई ये। चावल की बात करें तो ये माही सुगंधा, कावेरी, चंबल और परमल, ये चारों ही किस्में जो है चावल की है। और तीसरा विकल्प कह रहा है राई व सरसों की किस्में ज्योति, राजकिरण, पूसा और कल्याणी। तो ये पूसा और कल्याणी तो किसकी किस्में हैं? सरसों की। लेकिन ज्योति और राजकिरण जो है ये सरसों की किस्मों के नाम नहीं है। तो ये क्या हुआ आपके असुमेलित हुआ, इसी वजह से थर्ड विकल्प 25वें प्रश्न का आंसर है। बाकी माही कंचन, माही धवन और मोती कंपोजिट ये जो सभी है ये मक्का की किस्में हैं। तो ओनली थर्ड विकल्प ही 25वें प्रश्न का सही आंसर है साथियों। कंप्लीट होता है आपके ये टेस्ट। कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा साथियों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।